In this video you can see that there are the two waves, first and second, and this is the amplitude maximum and this is the second amplitude maximum. And in the question given that they are superimposed. Superimposed मतलब एक जगह जाके दोनों टकराती हैं। सो, हमें जो फाइंड करना है वो रिजल्टेंट इसका एम्पलीट्यूड निकालना है। तो देखिए दोनों ज्योमेट्री यहाँ पे कुछ एक्सप्लेन की है कि एक फर्स्ट वेव्स इस प्रकार से ट्रैवल कर रही है, सेकंड इस प्रकार से। तो देखिए दो वेव्स इस प्रकार से जब ट्रैवल करेंगी तो हो सकता है यहाँ पे टकराए, इंसिडेंट हो और एक नया एम्पलीट्यूड यहाँ पे फ्रेम हो। तो देखिए रफ ज्योमेट्री है, हो सकता है इसका क्रस्ट इसके क्रस्ट पे ओवरलैप कर रहा हो और ट्रफ टफ पे, तो आपको मैक्सिमम मिलता है। अदरवाइज हो सकता है इसका क्रस्ट हो और इसका थोड़ा सा ट्रफ हो, तो वेव उस फॉर्म में रिप्रेजेंट होती है। तो इस प्रकार से जो हमें फाइंड करना है कि अगर ये जो एम्पलीट्यूड होगा जब सुपर इम्पोज होंगी तो वो एम्पलीट्यूड क्या होगा। तो देखिए फर्स्ट वेव का एम्पलीट्यूड हमने कंसिडर करा है कैपिटल ए, सेकंड का करा है हमने कैपिटल बी, और इस प्रकार से ये कॉमन फॉर्मूला लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। ये एम्पलीट्यूड का फॉर्मूला होता है रिजल्टेंट का। रिजल्टेंट मतलब ये वाला जो सुपर इम्पोज हो रहा है, जिसमें दोनों एम्पलीट्यूड का square plus two A one A two cos theta. जहाँ पे देखिए कॉस थीटा मैक्सिमम मिनिमम तब होता है जब थीटा रखने पर कोई वैल्यू एंगल रखने पे आपको वन मिले और यहाँ पे माइनस वन रखे। तो देखिए हमेशा याद रखें जब कॉस जीरो डिग्री होता है तो वन होता है, कॉस 90 डिग्री होता है तो ज़ीरो होता है, और कॉस 180 डिग्री होता है तो माइनस वन होता है। तो ये तीन वैल्यूज़ आपको मिलती हैं, ये तीनों वैल्यूज़ आपको याद होना चाहिए। तो चलिए हम यहाँ से इस फॉर्मूले को यूज़ करके इसका रिजल्टेंट फाइंड करते हैं। तो देखिए जैसा मैंने आपसे बोला फर्स्ट को हमने कैपिटल ए माना एम्पलीट्यूड को, सेकंड को कैपिटल बी, तो ये फॉर्मूले में रख दिया। हमसे केस में बोला गया है उसके अंदर कि 90 डिग्री वाला केस सॉल्व करें, तो थीटा 90 हो गया तो कॉस 90 जीरो, तो कॉस 90 जीरो तो ये पूरी टर्म जीरो हो जाएगी क्योंकि जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो मात्र ये दो टर्म्स मिलेंगी, A square plus B square. तो क्या आपको रिजल्टेंट निकालना है तो स्क्वायर जब आप यहाँ शिफ्ट करेंगे तो वो कितना आ जाएगा, वो आपका मिल जाएगा under root A square B square. इसका मतलब जब 90 डिग्री पर ये इम्पोज होते हैं उस समय मैक्सिमम आप देखेंगे यहाँ पे उस कंडीशन में जब 90 पर इनका इम्पोज हुआ तो उस समय आपका जो मैक्सिमम ये जो एम्पलीट्यूड बता रहा है वो इसके बराबर होगा। अब हमें बोल रखा था कि सेकंड केस अगर 180 डिग्री होता है तो क्या होगा, तो देखिए आप इसी फॉर्मूले को 180 के फॉर्म में सॉल्व कर लीजिए। कॉस 180 देखिए अभी मैंने आपको बताया कितना होता है, माइनस का वन होता है, तो यहाँ माइनस का वन रख दीजिए। तो देखिए माइनस वन रखेंगे तो ये प्लस की जगह यहाँ माइनस आ जाएगा। सो आप देखिए मैंने यहाँ पे जैसे ही 180 डिग्री रखा तो कॉस 180 माइनस का वन होता है, तो देखिए यहाँ प्लस की जगह माइनस आ जाएगा क्योंकि माइनस वन से इंटू होगा। तो सेम फॉर्मूला आपको कुछ ऐसा दिखेगा। अब ध्यान से देखिए तो A minus B whole square का फॉर्मूला है, आप इसको ओपन करेंगे तो ये मिलेगा। अब आप क्या करिए, मैक्सिमम निकालना था ये इससे कैंसिल कर दीजिए, तो रिजल्टेंट जो निकल के आएगा वो कितना निकलेगा इस बार, ए माइनस बी। सो इस प्रकार से रिजल्टेंट ए माइनस बी में कम होगा और ए प्लस बी के अंदर कितना होगा, ज़्यादा होगा। तो इस प्रकार से हम इसको कैलकुलेट करके इसकी वैल्यू फाइंड कर लेते हैं।